من اللغتين في أكثر الكتب.
Hi winners, I hope you are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आप लोगों का ब्लॉकचेन और crypto इंडस्ट्री के अंदर आज तक जितना भी एक्सपीरियंस हुआ है, उस एक्सपीरियंस से आप लोगों ने एक चीज Crypto Market के अंदर बहुत अच्छे तरीके से फील की होगी। वो क्या है? जब भी कोई नया कल्चर, जब भी कोई नया इनोवेशन Crypto Market में आता है तो वो एक ट्रेंडिंग इनोवेशन या ट्रेंडिंग कल्चर बन जाता है और उस ट्रेंडिंग कल्चर या इनोवेशन के चलते हम लोगों को उसके नेटिव प्रोजेक्ट्स के अंदर काफी बड़ा रिटर्न मिलता है। जैसे 2020 और 21 की मैं बात करूं, जब हम लोगों ने लास्ट बुल रन देखा था, Ethereum चेन पर जो सबसे टॉप मोस्ट प्रोजेक्ट आया था वो आया था shiba inu. उसके बाद फ्लोकी इनू और solana पर 2023 में बोंक, मतलब लिक्विडिटी प्रोवाइडर एक meme coin बना और बोंक को आप लोगों ने लास्ट ईयर 2023 में काफी बड़े पोटेंशियल का प्रोजेक्ट बनते देखा। अब इसी कैटेगरी में 2023 में टाइम टू टाइम एक नया इनोवेशन लेकर आया पेपे कॉइन, एक प्रॉपर कम्युनिटी बेस्ड प्रोजेक्ट, और आज आप लोग उस पेपे कॉइन को देख सकते हैं। 2024 में solana में टॉप मोस्ट meme coin बना विफ। दोस्तों, मैं आप लोगों को ये बातें क्यों कर रहा हूं, आज ये बातें करने का एक स्ट्रॉन्ग रीजन ये है, cryptocurrency Market में हमें नए से नए इनोवेशन पर फोकस करना है। इस इनोवेशन के चलते ब्लॉकचेन वर्ल्ड के अंदर अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी एक नया इनोवेशन बन चुका है। शायद तभी हम लोग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कैटेगरी को आने वाले बुल रन की सबसे टॉप मोस्ट कैटेगरी मान रहे हैं। अब अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को एक टॉप मोस्ट कैटेगरी माना जा रहा है और एआई टूल्स आज वर्ल्ड वाइड ग्लोबली सभी लोग यूज कर रहे हैं, चाहे वो कंटेंट क्रिएटर हैं, चाहे वो स्टूडेंट्स हैं, चाहे वो बुक पब्लिशर्स हैं, चाहे वो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में है, चाहे वो बैंकिंग इंडस्ट्री में है। मतलब आप जब भी ग्लोबली किसी भी सोशल मीडिया को पिक करो, इंस्टाग्राम, यूट्यूब, Twitter या, अ, फेसबुक, किसी को भी आप लोग यूज करो तो आप लोग वहां देखेंगे कि एआई बेसिक ट्रेंड आ चुका है और वहीं पर एआई के कुछ टूल्स आए। जैसे आप लोगों ने रिसेंटली चैट जीपीटी सुना, फिर जीपीटी थ्री सुना, उसमें 3.5, फिर जीपीटी फोर जो एक पेड टूल बना, फिर उसके चलते गूगल ने अपना एआई टूल लॉन्च कर दिया, माइक्रोसॉफ्ट ने अपना एआई टूल लॉन्च कर दिया। तो एआई एक नया कल्चर और एक नया इनोवेशन मार्केट में आना स्टार्ट हो गया। अब इसी एआई जनरेशन टूल्स की हेल्प से जो पहला मीम टोकन बना, उस टोकन का नाम है दोस्तों turbo. और आज की इस वीडियो में मेरा पूरा फोकस है turbo token और you can say turbo coin पर, First AI meme coin. दोस्तों, आप लोगों को नाम से ही पता लग चुका है, नया कल्चर, नया इनोवेशन और उसका पहला meme coin turbo. आज की डेट में यह जानना बहुत ज्यादा जरूरी बन जाता है कि turbo हमें आने वाले बुल रन में 1 से 2 साल के अंदर कितना बड़ा रिटर्न दे सकता है। तो आज हम लोग turbo coin से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स हैं उन सबको स्टडी करेंगे और उसके साथ बुल रन में इस कॉइन का, इस टोकन का कितना पोटेंशियल बन सकता है उसके ऊपर भी पूरी बात करेंगे।
देखिए माय फ्रेंड्स, सबसे पहले आप देखिए turbo. turbo का आज की डेट में अगर मैं कॉइन मार्केट कैप पर रैंक देख रहा हूं तो वो रैंक बनता है 212। 303 मिलियन डॉलर की इस टाइम पर मार्केट कैप है। मार्केट सेक्शन में अगर हम लोग चलें तो OKX, Gate.io, HTX, MEXC, Bitget ऐसी टॉप मोस्ट एक्सचेंज पर आ चुका है और मेरे हिसाब से बहुत जल्दी turbo की लिस्टिंग Bybit और KuCoin में भी होने वाली है। अब इसके बाद हम बात करें स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, Ethereum पर स्टार्टिंग में हुआ था और उसके बाद ब्रिज ऑप्शन यूज करके solana पर आ गया। इट मींस आज ये दो ब्लॉकचेन पर अवेलेबल है और दोनों लेयर वन है, Ethereum और Solana. It means market section के अकॉर्डिंग लिक्विडिटी भी बहुत अच्छी है इस प्रोजेक्ट की और स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट आज के ट्रेंडिंग स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है, Ethereum भी और solana भी। अब अगर मैं इनका Twitter हैंडल देखता हूं तो Twitter हैंडल पर आज की डेट में 69,000 फॉलोअर हो चुके हैं। और सबसे अच्छा अगर आप लोगों को इस प्रोजेक्ट का पोटेंशियल जानना है तो आपको सिर्फ इसकी डिस्क्रिप्शन को स्टडी करना है। यहां पर देखिए, grass root people token aiming to be hash number one meme coin, community owned first AI meme coin, art focused. जब ये स्टार्ट में हुआ था तो ये कंप्लीटली आर्ट फोकस्ड प्रोजेक्ट था, पहला AI meme coin था। लेकिन अब turbo के ऑफिशियल Twitter हैंडल पर गेमिंग से रिलेटेड भी कुछ अपडेट्स आने स्टार्ट हो चुके हैं। जुलाई 5 को turbo ने गेमिंग से रिलेटेड एक अपडेट किया, if Turbo become a game which would you prefer, racing game, adventure based game, fighting based game और स्पोर्ट्स बेस्ड गेम। जो मेरा ऑप्शन था मैंने एडवेंचर सेलेक्ट किया था। 32% लोगों ने इसको एडवेंचर सेलेक्ट किया है, 46% लोगों ने रेसिंग सेलेक्ट किया है। इस रेशो से अगर आप एक चीज बिल्कुल इनडायरेक्ट वे में समझ पा रहे हैं तो फर्स्ट AI meme coin अब अपनी एक स्ट्रॉन्ग यूटिलिटी बनाने जा रहा है गेमिंग। इट मींस अब ये दो इनोवेशन का पार्ट बनने जा रहा है, एआई का है और इधर से गेमिंग। एआई और गेमिंग का बेस्ट कॉम्बिनेशन में अगर meme coin आज की डेट में कोई बन रहा है, उस प्रोजेक्ट का नाम है दोस्तों turbo token. अब अगर आपको इस turbo token को अब मान लीजिए वॉलेट में बाय करके रखना है तो आपके पास यूनिस्वैप एक बेस्ट ऑप्शन है। अब ये जो turbo token है वो solana पर भी आ चुका है। इट मींस हमारे पास रेडियम और जुपिटर भी ऑप्शन होना चाहिए। तो जब मैंने अगली लिस्ट देखी तो अगली लिस्ट में मेरे पास रेडियम भी एक अच्छा ऑप्शन बना। इट मींस आप इसको अगर अपने फैंटम वॉलेट में बाय solana चेन बाय करके रखना चाहते हो तो अभी आपके पास डेक्स का एक ऑप्शन आ गया। और आप मेटामास्क के ट्रस्ट वॉलेट को यूज करके यूनिस्वैप डेक्स से यूज करना चाहते हो या बाय करके रखना चाहते हो Ethereum स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट यूज करके, तो भी आप लोगों के पास डेक्स का एक अच्छा ऑप्शन आ गया। अदरवाइज सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस में MEXC, HTX, Gate.io, Bitget जैसी जो अच्छी एक्सचेंजेस हैं उनके ऊपर ऑलरेडी ये लिस्टेड है। अब हम लोग turbo की वेबसाइट को विजिट करते हैं। हालांकि turbo की वेबसाइट के अंदर बेसिकली एआई रिलेटेड ही कुछ चीजें लिखी होंगी, तो यहां पर आप देखिए ये एआई रिलेटेड सारी की चीजें हैं, लेकिन एक जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है turbo का वो हमें जानना जरूरी है, ठीक है। Inspired by the power of artificial intelligence, the project's creator turned to GPT-4 with a simple challenge. Create the next great meme coin starting with a budget of just $69. Okay, ये वर्डिंग थी GPT-4 पर, एक meme coin बनाओ जिसका बजट जो वो स्टार्टिंग में उनहत्तर डॉलर का हो, और हमारे सामने आ गया turbo token, और turbo बना decentralise community driven by a crypto adventure. Start में हम लोगों ने यूनिस्वैप इसका ऑप्शन देखा था, लेकिन आज की डेट में 37 प्लस एक्सचेंजेस में turbo लिस्ट हो चुका है and there is no doubt कि ये आपको बहुत ही जल्दी आने वाले 3 से 6 महीने या मैक्सिमम 2024 एंड तक बाइनेंस, बायबिट और हो सकता है कि कॉइन बेस में भी आता हुआ दिखाई दे। अब एक सबसे स्ट्रॉन्ग बात, जैसे मैंने आप लोगों के साथ लास्ट वीडियो ब्रेड टोकन से रिलेटेड शेयर की है और उस वीडियो में मैंने आप लोगों को एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट ये बताया है कि जब भी किसी प्रोजेक्ट की फ्यूचर ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाती है तो उस प्रोजेक्ट की लिक्विडिटी स्ट्रॉन्ग हो जाती है, उस प्रोजेक्ट के अंदर नया पोटेंशियल आ जाता है। तो यहां पर turbo के पास अभी एक और पोटेंशियल बनता है, जैसे 37 प्लस एक्सचेंज में ऑलरेडी turbo लिस्ट हो चुका है। आने वाले टाइम में अगर हमें इसकी फ्यूचर ट्रेडिंग भी दिखाई देने लग जाए, सो नो डाउट ये प्रोजेक्ट भी हम लोगों को आसानी से 10 गुना से लेकर 25-30 गुना का प्रॉफिट दे सकता है। अब 300 मिलियन की मार्केट कैप है, लेट अस अज्यूम कि यहां से ये मिनिमम 3 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप बनाता है तो इजीली 10x का प्रॉफिट तो आ गया। अब हमारा टारगेट है, या मुझे ऐसा लग रहा है first AI culture based coin है, फर्स्ट AI meme coin है, अगर ये यहां से 10 बिलियन डॉलर या 50 बिलियन डॉलर की मार्केट कैप बनाता है, 15 बिलियन डॉलर की, तब भी हमारे पास 10 से 20-25 गुना का रिटर्न इजीली turbo coin में आ जाएगा। डेक्स में भी अच्छा ऑप्शन आ गया, सेंट्रलाइज एक्सचेंज अच्छा ऑप्शन आ गया, पहला एआई बेस्ड meme coin है, गेमिंग में इस टाइम पर ये नया इनोवेशन लेकर आ रहा है, एआई और गेमिंग की बेस्ट कैटेगरी meme coin इस टाइम पर बन चुका है। turbo कम्युनिटी का फोकस है नंबर 1 meme coin बनना। नंबर 1 हम लोग बात नहीं करते हैं क्योंकि वो turbo, अ, जो है डॉज कॉइन और shiba inu, और रिसेंटली मैंने आप लोगों को ब्रेड बताया, फ्लोकी, बॉन्क, विफ, एक टॉप मोस्ट कंपटीशन है। बट अगर एग्जैक्टली इस पर्टिकुलर फोकस को देखकर चले, इस विजन को देखकर चले कि एआई और गेमिंग का एक टोटल विजन इस टाइम पर turbo जो टोकन है, कम्युनिटी ड्रिवन टोकन, एक प्रॉपर फोकस कर रहा है, तो ऐसे में हम लोगों को 10 गुना, 15 गुना, 20 गुना तक का प्रॉफिट बहुत आसानी से दिखाई दे रहा है। But we have to wait at least for one and half year. ऐसा नहीं है कि ये आपको आने वाले 5 या 6 महीने में दे सकता है। लेट अस अज्यूम के दे दे, बट ऐसा मेरे हिसाब से नहीं होगा क्योंकि कम्युनिटी ड्रिवन टोकन है तो डे बाय डे ट्रेडिंग जब होती है, बाय सेल भी प्रॉपर होते हैं, वहां पे हम लोगों को प्रॉफिट जनरेट करने का मौका मिलेगा तो अनडाउटेडली कोई भी प्रॉफिट नहीं छोड़ेगा। तो इस प्रोजेक्ट को मेरे हिसाब से हमें एक साल या डेढ़ साल अगर हम देते हैं, मतलब 2025 एंड तक या 2025 नवंबर तक, या जैसे आप लोगों को अगर आपने एक टारगेट सेट कर लिया कि आज आप लोगों ने 100 यूएसडीटी का लिया है और आपको 10x की ग्रोथ आ गई, 1000 यूएसडीटी आपका बन गया, आप अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हो। अदरवाइज इस प्रोजेक्ट की जो मार्केट कैप है वो मेरे हिसाब से मिनिमम 10 बिलियन डॉलर जरूर बनेगी because of the potential of AI now plus gaming. But yes, please keep it in mind you are in the highly volatile market. So please do your own research before buying, before starting, before investing in crypto market. And yes, do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.